मंगलवार को नववर्ष के दिन ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने समाचार एजेंसी एएनआई को इंटरव्यू दिया। इस इंटरव्यू के दौरान पीएम मोदी ने हाल ही में हुए छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, मिजोरम और तेलंगाना में मिली बीजेपी की हार पर अपनी राय रखी।
तेलंगाना और मिजोरम, वहाँ भारतीय जनता पार्टी सत्ता पर आएगी ऐसी बात न कोई सोचता था, न कोई कहता था, न बीजेपी कहती थी। जिन तीन राज्यों की आप चर्चा कर रही हैं, छत्तीसगढ़ में साफ-साफ नतीजा आया जिसमें भारतीय जनता पार्टी का पराजय हुआ, लेकिन दो राज्यों में हंग असेंबली बनी है। दूसरी बात है कि पंद्रह साल की एंटी इनकम्बेंसी को लेकर के हमारे लोग मैदान में थे और स्वाभाविक है कि हमें जो कुछ भी कमी हुई है उसकी हम चर्चा भी कर रहे हैं और योजना भी कर रहे हैं। लेकिन उसके साथ-साथ पिछले दिनों हरियाणा में स्थानीय स्वराज के चुनाव हुए, सारे चुनाव हम जीत गए। त्रिपुरा के अंदर 90-95% विक्ट्री हमारी हुई। जम्मू कश्मीर में 74% पोलिंग हो और भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े हुए लोग चुनाव जीत करके आ जाएं। सभी पंचायतों में तीस पैंतीस हजार लोग विजयी होकर के आए। जीत और हार यही एक मानदंड नहीं होता है।
इस इंटरव्यू में पीएम मोदी ने गोरक्षा के नाम पर होने वाली हत्याओं को गलत बताया। पीएम मोदी ने कहा कि इस तरह की किसी भी हत्या के पक्ष में आवाज नहीं उठनी चाहिए।
पहली बात है कि ऐसी कोई भी घटना सभ्य समाज को शोभा नहीं देती है। ऐसी घटनाओं के पक्ष में कभी भी आवाज उठनी नहीं चाहिए। ये गलत है, सरासर निंदनीय है। दूसरी बात है, क्या ये 2014 के बाद शुरू हुआ है? तो ये समाज के अंदर आई हुई एक कमी का भी परिणाम है। इस स्थिति को सुधारने के लिए हम सब ने मिलकर के प्रयास करना चाहिए। मैं इस सरकार में ये होता है और उस सरकार में वो होता था, उस चर्चा को बढ़ाने के पक्ष में नहीं हूँ। एक भी घटना हो गलत है, ये मेरा स्पष्ट मत है। दूसरी बात है कि महात्मा गांधी जो कह रहे थे, आचार्य विनोबा जी भावे कह रहे थे, भारत के संविधान में जो भावनाओं को प्रकट किया गया है उसका भी आदर करना हम सबकी जिम्मेवारी है, देश के सभी नागरिकों की जिम्मेवारी है। हम दूसरे की भावनाओं का आदर करें तो हमारी भावनाओं की भी रक्षा होती है। ये माहौल बनाने में सभी समझदार लोगों ने रोल करना चाहिए। तीसरी बात है, दुनिया में अरब कंट्री के एक बहुत बड़े मुस्लिम विद्वान हैं, उन्होंने एक बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा था, मैंने एक आध साल पहले पढ़ा था। इन्होंने कहा भारत से हमने सीखना चाहिए, दुनिया के लोग कह रहे हैं कि जहाँ विश्व के सभी संप्रदाय हैं, बहुत बड़ी मात्रा में जनसंख्या है हर एक संप्रदाय की, लेकिन इतने प्यार से मिलजुल करके जीते हैं, रहते हैं, जबकि हम एक ही संप्रदाय में मानने वाले लोग मारने काटने पर तुले हुए हैं। ये गल्फ कंट्रीज के अंदर से लिखा हुआ एक मुस्लिम स्कॉलर का आर्टिकल है। भारत को गर्व करना चाहिए कि हम सदियों से मिलजुल करके जी रहे हैं। समाज में घटनाएं नहीं होनी चाहिए, लेकिन समाज का जो मुख्य फैब्रिक है वो क्या है उसको हमने पढ़ा, समझना चाहिए। और कोई किसी को हर चुनाव के पहले असहिष्णुता लोगों को देखने लग जाती है, डर लगने लग जाता है, तो किसी का लोगों का एजेंडा होता है ऐसे व्यक्तिगत टीका टिप्पणी के। और मुझे जाने की जरूरत है।
तो सबका साथ सबका विकास अभी भी।
सबका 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 विकास। अठारह हजार गांव में बिजली नहीं थी। हम ये पूछने नहीं गए कि किस संप्रदाय का गांव था और अठारह हजार गांव को बिजली। हम सौभाग्य योजना से आगे बढ़ रहे हैं। देश के अंदर चार करोड़ परिवार ऐसे ध्यान में आए कि जिनके पास बिजली नहीं है। हम ये नहीं पूछते कि किस संप्रदाय से है, वो मंदिर जाता है कि मस्जिद जाता है, गुरुद्वारा जाता है, ये हमारा काम नहीं है। चार करोड़ परिवारों के घर में बिजली का दिया जलना चाहिए। हमने तय किया कि माताएं बहनें चूल्हा जलाने से, लकड़ी के चूल्हे से धुएं की ज़िंदगी जीती हैं, हर एक को उससे मुक्ति दिलाने के लिए उज्ज्वला योजना तक गैस पहुंचाना चाहिए। कौन किस मजहब मजहब की माँ है इससे हमारा लेना देना नहीं है। हर माँ को मुक्ति मिलनी चाहिए, हर घर में गैस का चूल्हा पहुँचे, उस दिशा में हम लगे हैं। पाँच करोड़ छः करोड़ के करीब करीब पहुँचा दिए हैं, आठ करोड़ तक पहुँचाने का लक्ष्य है और वो भी हम पूरा करके रहेंगे।
इस इंटरव्यू में पीएम मोदी ने और भी कई मसलों पर अपनी राय दी है। Video desk Amar Ujala dot com.